हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों बात कर रहे हैं इस वीडियो के अंदर Himadri Speciality Chemicals Limited के स्टॉक के बारे में। एक तूफानी तेज़ी आपको हिमाद्री के अंदर आती हुई देखने को मिल रही है। इस टॉपिक के ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बना रखा है और तब भी मैंने आपको यही कहा था कि एक ऐसी कंपनी है जिसको लॉन्ग टर्म के व्यूज से अगर आप अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं तो रिटर्न्स कमा के दे के जाएगी। और अगर अभी आप देखेंगे तो अनडाउटेडली एक हफ्ते के अंदर स्टॉक ने जिस प्रकार की तेज़ी दिखाई है वो मासिव है। मोर देन 35% रिटर्न्स, 35% के आसपास बढ़ना एक हफ्ते के अंदर ये आम बात नहीं होती है। शेयर अपने बावन हफ्तों के हाइस के पास आपको कामकाज करता हुआ देखने को मिल रहा है। और क्या अभी ये जो तेज़ी उसकी शुरुआत है, तो आपको सब कुछ बताऊंगा कि अभी तेज़ी क्यों हो रही है, आगे का यहाँ पर टाइम होराइजन क्या रखना है, सौ रुपये प्लस का टारगेट क्या आता हुआ देखने को मिलेगा, क्या करना है, बाय करना है, सेल करना है या होल्ड करना है, सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो वीडियो को पूरा देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स, HSCL आज आपको देखने को मिलेगा साढ़े आठ परसेंट बढ़ता हुआ देखने को मिला। एक समय पे फिर से दस परसेंट ऊपर निकल गया था, आज eighty four point five zero का आपको हाई लगता हुआ देखने को मिला। लेकिन मैसिव तेज़ी जो है वो HSCL के अंदर अगर आप देखेंगे एक हफ्ते में बत्तीस परसेंट की आती हुई देखने को मिली है। स्टॉक के अंदर अनडाउटेडली देखिए जिस प्रकार की तेज़ी आती हुई देखने को मिल रही है वो बहुत ज़्यादा अनइमेजिनेबल है। क्यों? Because पहले जो आपको एक हफ्ते पहले ये शेयर ट्रेड कर रहा था कहाँ पर, सिक्सटी रुपीज़ के आसपास। एक महीने पहले ये ट्रेड कर रहा था बहुत नीचे, करीबन यहाँ पे सत्तावन रुपये के आसपास। तो सत्तावन रुपये जो यहाँ बीस जून तक आपको वैल्यू दिख रही थी, आज आपको देखने को मिल रहा है स्टॉक अपने बावन हफ्तों के हाई जो करीबन 85.5 का है उसके आसपास खड़ा हुआ है। तो ऐसा हुआ क्या बेसिकली, सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा। तो देखिए कंपनी के फंडामेंटल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर अभी आप देखेंगे जब नंबर्स निकल के आए थे कंपनी के दिसंबर क्वार्टर के, तो 64% कंपनी का यहाँ पे सालाना रेवेन्यू बढ़ गया, 65%, 770 करोड़ के आसपास। लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर आप देखेंगे तो ग्रोथ देखने को मिली। नेट इनकम जो कंपनी की थी 9 करोड़ की, वो 24 करोड़ हो गई। तो फंडामेंटल्स में काफ़ी चेंज आया। जो EPS point two two का था वो पॉइंट फाइव एट का हो गया। लेकिन फंडामेंटल्स अभी भी अगर आप देखेंगे तो एक पॉइंट ऑफ टाइम पे इतने ज़्यादा एग्रेसिव नहीं दिखते हैं, because साल भर पहले भी कंपनी की अगर आप EPS की बात करें तो वो पॉइंट फाइव फाइव का चल रहा था, और उसके बाद से भी अगर आप देखेंगे तो फंडामेंटल्स में इतना कोई बड़ा सुधार नहीं आया। लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो ग्रोथ आती हुई देखने को मिल रही है मार्च के क्वार्टर से, वो अपना आप में देखिए बहुत शानदार है। जो मार्च 2021 तक कंपनी का यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जो फंडामेंटल्स आए थे वो साफ-साफ दिखा रहे थे कि 560 करोड़ के आसपास का यहाँ पे कंपनी का वैल्यू था, लेकिन उसके बाद से बढ़ गया। अब इस बार जब मार्च के नंबर्स निकल के आए, बहुत इंपॉर्टेंट बात, तो वहां पर भी देखिए इतना कुछ एग्रेसिव देखने को नहीं मिला। और एक रिपोर्ट आई है साफ-साफ अगर आप समझेंगे तो HSCL financials are too obscure to link with current share price momentum, what's in store for the stock. तो देखिए यहाँ पर जो स्टॉक के ऊपर रिपोर्ट आई है वो डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट है, because stock अगर आप, जैसे मैंने कहा कि जिस प्रकार से तेज़ी आती हुई देखने को मिली वो बहुत शानदार थी, लेकिन क्या कंपनी के फंडामेंटल्स भी उधर ही साइन कर रहे हैं।
तो जो फंडामेंटल्स आए जिसमें इन्होंने रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करी, रिटर्न ऑन इक्विटी जिनको नहीं पता है तो रिटर्न ऑन इक्विटी से पता चल जाता है कि कंपनी किस प्रकार से काम करती है। उसका एक फॉर्मूला होता है आरओई का, जो नेट प्रॉफिट है उसको डिवाइड कर दीजिए शेयर होल्डर्स इक्विटी, यानी कंपनी के जितने यहाँ पर आपको total number of shares market में अवेलेबल है उसको यहाँ पर आपको नेट प्रॉफिट से डिवाइड कर देना है, जो भी नेट प्रॉफिट आता है। तो कंपनी का दोस्तों यहाँ पर अगर आप नेट प्रॉफिट को डिवाइड करते हैं तो जो 709 मिलियन का कंपनी का नेट प्रॉफिट है अपॉन 18 बिलियन का यहाँ पर जो कंपनी का टोटल शेयर्स है उसके हिसाब से 3.9% के आसपास कंपनी का ये बैठता है। यानी अगर रिटर्न देखा जाए तो another way to think that uh, is that for every one worth of equity the company was able to earn only 0.04 in profit. यानी कंपनी का ईपीएस काफ़ी नीचे, याद रखिएगा कंपनी का ईपीएस अभी भी आपको पॉइंट में चलता हुआ देखने को मिल रहा है। पॉइंट में चलने का मतलब क्या होता है कि कंपनी एक रुपये कमाने के लिए अभी कितने रुपए खर्च कर रही है या फिर कितने रुपए का कंपनी को रिटर्न मिल रहा है। तो अगर कंपनी एक रुपये यहाँ पे खर्च करती है तो कंपनी को कितना मिल रहा है, 0.04। लेकिन चीज़ों को ऐसे नहीं देखा जाता है बहुत बार। ज़रूरी नहीं है कि देखिए जिसका पीई ज़्यादा हो तो वो स्टॉक ख़राब हो, जिसका ईपीएस कम हो तो वो ख़राब हो। ये सब एक पैरामीटर्स हो सकते हैं डेफिनेटली, लेकिन पूरा डिपेंडेंट नहीं रहता है। अगर ऐसा रहा तो डेफिनेटली सब लोग मालामाल बन जाएंगे, क्योंकि एक सिंपल फॉर्मूला है ये। तो मार्केट में देखिए बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं और ये जिससे आती है ये एक स्पेशलिटी केमिकल्स की कंपनी भी आप कह सकते हैं, Himadri speciality chemical. Speciality chemicals में इनका जो मेन काम आपको देखने को मिलता है, इनका जो मेन काम है दोस्तों वो है कोल पिच मैन्युफैक्चर का। कोल पिच मैन्युफैक्चर, अब कोल पिच मैन्युफैक्चर, कोल पिच जो मैन्युफैक्चरिंग करती है ये, इसके ऊपर कल एक बहुत शानदार रिपोर्ट निकल के आई। देखिए इस स्टॉक के ऊपर ऐसे कोई बड़ी खबरें निकल के नहीं आई हैं, लेकिन इस पूरे सेक्टर के अंदर जो बात करते हैं कार्बन मटेरियल्स और उसके केमिकल्स को लेकर, इसके ऊपर जो रिपोर्ट निकल के आई कल वो बहुत इंटरेस्टिंग थी। क्या इंटरेस्टिंग रिपोर्ट निकल के आई ये आप सबसे पहले समझिए, because सबको इंटरलिंक करके बता रहा हूँ, तो ये बात इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये जो कोल तार पिच, ये जो पूरा कह सकते हैं कि मार्केट साइज है वो करीबन 1.23 बिलियन यूएस डॉलर का बन गया। यानी जिस प्रकार से दोस्तों अभी आपको ये बढ़त आती हुई देखने को मिल रही है कोल कार्बन मटेरियल्स के पूरे मार्केट के अंदर, because याद रखिएगा कोल सबसे बड़ी बात तो एक ऐसा फ्यूल है जो बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा, राइट। तो इसकी प्राइसेस भी आपको देखने को मिलता है कि थोड़ी सी तेज बढ़ती है बाकी सब कंपोनेंट्स है, और जो इसके अंदर काम करता हुआ देखने को मिलता है जैसे हिमाद्री हो गई, राइट, HSCL हो गया। HSCL जिस प्रकार से काम करता हुआ देखने को मिलता है उसके कारण फ्रेंड जिस जैसे जैसे देखिए मार्केट साइज बढ़ता है इस पूरे इंडस्ट्री का, वैसे वैसे HSCL को फायदा होता है और स्टॉक बढ़ता हुआ देखने को मिलता है। तो एग्जैक्टली यही अभी होता हुआ देखने को मिल रहा है। ये पूरा जो साइज है ये आपको बढ़ता हुआ देखने को मिला है। जो कोल तार पिच मार्केट है वो जो आपको बढ़ता हुआ देखने को मिला है और जो फोरकास्ट निकल के आया एनालिस्ट का 2021 से 2025 के बीच में, ये करीबन 1.23 बिलियन डॉलर का आपको देखने को मिलता है, मार्केट बन चुका है यूएस डॉलर का। सो अपना आप में एक बहुत बड़ी बात है। और आगे रिपोर्ट ये भी क्लेम करती है कि मार्केट जो है वो एक्सेलरेट कर रहा है, ग्रोथ दिखा रहा है momentum at a C A G R of four point three four percent. याद रखिएगा एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, 4.34% से सी ए जी आर इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है। एनालिस्ट जो मानते हैं कि ग्लोबल कोल तार पिच जो मार्केट है वो आपको देखने को मिलेगा ग्लोबल कोल और कंज्यूमेबल फ्यूल मार्केट के अंदर आता हुआ देखने को मिलेगा आने वाले समय के अंदर। तो ये साफ साफ देखिए जो रिसर्चेज आ रही है, जो रिपोर्ट्स आ रही है पूरे कोल मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर, कोल कोल तार पिच, कोल मैन्युफैक्चर जो भी कहें, ये पॉजिटिव न्यूज़ है और ये पॉजिटिव न्यूज़ का इंपैक्ट आपको स्टॉक के ऊपर आता हुआ देखने को मिल रहा है। और इसीलिए अगर आप देखेंगे तो HSCL आपको बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। जैसे मैंने कहा कि इनके पास जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है कोल तार की वो करीबन 5 लाख एम टी पी है, मैट्रिक पर टन। सो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कार्बन ब्लैक 1,20,000, स्पेशलिटी कार्बन ब्लैक 60,000। तो दोस्तों जितना यहाँ पर वैल्यू बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, जितना इस पूरे इंडस्ट्री में आपको वैल्यू बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, एग्जैक्टली स्टॉक पे भी वही रिएक्शन आपको आता हुआ देखने को मिलेगा। इसीलिए इतना अच्छा रिएक्शन अभी आप इसके अंदर नोटिस कर रहे हैं, या आप सबको समझ में आ रहा होगा। कंपनी की मार्केट कैप समझेंगे तो सिर्फ तीन हज़ार चार सौ बासठ करोड़ की है, बहुत बड़ी मार्केट साइज नहीं है। लेकिन अभी भी अगर आप देखेंगे जो इनका रिटर्न ऑन इक्विटी आ रहा है वो सिर्फ दो परसेंट का आ रहा है, तो इतना कुछ खास रिटर्न्स डिलीवर नहीं कर पाया। बट आप कह सकते हैं कि यहाँ पर चेंजेस आते हुए देखने को मिल रहे हैं। अगर यहाँ पर आप देखेंगे प्रोस तो क्या माना जा रहा है कि साफ साफ एक अच्छा क्वार्टर आता हुआ देखने को मिलेगा। अच्छा क्वार्टर क्यों? बिकॉज पूरी ग्लोबल सप्लाई, ग्लोबल जो मार्केट है वहाँ पर चेंजेस आते हुए देखने को मिल रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर आपको साफ साफ आता हुआ देखने को मिल रहा है। प्रमोटर की होल्डिंग की अगर एक बार बात करें तो प्रमोटर्स ने डेफिनेटली अपना स्टेक कम किया है, लेकिन एफ आई आईज ने पिछले क्वार्टर में अपना स्टेक बढ़ाया, 1.66% कर दिया है। डी I S की होल्डिंग खत्म हो चुकी है। पब्लिक का सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर हिस्सा है, लेकिन ठीक है, देखना पड़ेगा कि आगे प्रमोटर्स क्या स्टेक बढ़ाते हैं, बिकॉज प्रमोटर्स की स्टेक बढ़ाना बहुत इंपॉर्टेंट है शेयर होल्डर्स के पर्सपेक्टिव से। अब इंपॉर्टेंट बात कि आखिर करना क्या है यहाँ पर, बाय करना है, सेल करना है, होल्ड करना है। सो फ्रेंड्स अगर आपके पास HSCL है तो होल्ड करिए। देखिए कंपनी के अंदर बुरी तो बहुत चीज़ें नहीं है, लेकिन हाँ यही है कि अगर आप इसको बात करते हैं EPS से, बात करते हैं कंपनी की अर्निंग से, तो वो एक पॉइंट तक अच्छी नहीं हो पा रही है। दूसरी बात क्या कि कंपनी का जो प्रॉफिट आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है क्लोज टू सिमिलर है, वहाँ पर ग्रोथ नहीं है। ये दो तीन चीज़ है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि कि जिस प्रकार से देखिए ये पूरा ग्लोबली साइकिल जो बदलती हुई देखने को मिल रही है कार्बन मटेरियल्स की, ये पॉजिटिव है इस कंपनी के लिए, इसीलिए देखिए स्टॉक भी आपको बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। तो अगर उस हिसाब से रहना है तो डेफिनेटली बढ़िया कंपनी है, होल्ड कर सकते हैं, दिक्कत वाली बात नहीं है। मार्क्स रिटर्न्स की अगर बात करते हैं तो 172% के रिटर्न्स दिए हैं, लेकिन अभी भी स्टॉक काफ़ी ज़्यादा नीचे है और लास्ट पाँच साल से करीबन सिर्फ दस परसेंट के रिटर्न कमा के दे पाया है। एक साल में अगर आप देखेंगे तो 49% ही ऊपर है, तो कह सकते हैं कि हाँ इतनी तेज़ी नहीं कर पाया, बट ठीक है वापस कर सकता है, तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के लिए तो कंपनी के अंदर निवेश किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.